जहन नमस्कार दोस्तों मैं विराट चोदरी श्वागत आपके अपनी यूटूब चनल कमांडो किट में दोस्तों आज का इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जो एससी जीडी की जो नए रूल्स आहे हैं या जो नोटिस आ रहा है एक तो जो कल मैंने वीडियो बन जानना चाते हैं तो उसमें आप मैंने बोला था कि आप डेट साल के रिलेशन के लिए मतलब आपको छूर दी जाए इसके लिए आप रिट्वीट करें उनको तो कुछ लोगों को लगा कि फेक रहे कोई नोटिस नहीं है तो सब पहले आप वो नोटिस देख लिए इस आप हमें जुरूर बताएं ताकि हम अपनी जो मीटिंग है उसमें उसके बारे में चर्चा कर सकें उसके बारे में कुछ पर जाना उसका जो टेंडर लिखावा है उसके जाना क्लिक करना वहां पर नोटिफिकेशन डाली हुई है उसको क्लिक करना डाउनलोड करना और पूरी अच्छे से पढ़ना तो उसमें आपकी राय मांगी गई है तो आप राय देने के लिए सभी आपको पता है हंडेड औ पाना बहुत मुश्किल है और होगा भी नहीं इसा कोई कुछ भी बोले ऐसा अब बहुत मुश्किल है लेकिन एक चीज़ हो सकती है वह थी एज में छूट तो दोस्तों अब हम बात करेंगे जो नए रूल आ सकते हैं से स्टाफ सेलेक्शन कमिंशन के या जो नए रूल आन करना उसके बारे में तो दोस्तों साथ एक चीज़ बता दूं अगर आप ऐसे जीडी के तैयारी कर रहे हो तो यह फिर फंट की एक राय देता हूं मैं आपको कि आज से तैयारी करोगे ना और वो यह मान के कि तीन महीने बाद में एक्जाम है तो ही नंबर बनेगा क्योंकि अगर 85 पलस अगर इसको नहीं किया तो सोचना भी मत कभी कि आपका सेलेक्शन होगा यह 100 परसेंट आप लिए लिए मेरे से यह निए आपको आज से तीन महीने चुनने कि तीन महीने बाद मेरा एक्जाम है और उस हिसाब से आपको त्यारी करने पड़ेगी आज से अगर को अगर आपको आज से करनी पड़ेगी अब जो 85 प्लस का अगर आप इसको लेके चलोगे 55 प्लस उ आपको निया रूल आएगा उसके अगर बता द olduğunu कि अगर आग में चूर दी कई तो दोस्तों अगर तैंस साल से बड़ा के ता देज साल में एक साल डिले हो गई उन सभी को पता कि तीन साल तक उनकी वेकेंसी खिच गई है तो इसलिए उनको इस बार एज में थोड़ी सी छूट मिल सकती है अगले महीने से काउंट होती है अगले साल दे यह नहीं दो जार बाइस भी दे तो भी आपको काफी फायदा हो सकता है तो उसकी वजह से अगर आपको एज में छूट मिलती है तो आप भी आश रखें इस बार क्यों हो सकता है कि स्टाफ सेलेक्शन कमिंशन ऐसे जीडी के लि आपको team तो उसके रखें से फिर 24 बात कłeं से 6 30डी क में अगर पांस किल में करीं सबस्क्राइब शोटहरे करते हो सबसे बड़ा पढव पढ़ाव और पहला वह रहें रिटन एक्जाम में आप सभी को पता है 25 कि पचीश जीक्ये के 25 हिंदी और 25 इन में आपको 85 स्कोर करना है करना यह मानके चलिए तब आपका नंबर आएगा नहीं तो नंबर आपना बहुत मुश्किल है अभी परजेंट टाइम में जो कम्पीटिसेंट चल रहा है इसका उसमें आपका नंबर आपना बहुत ही मुश्किल है दोस्तों इसलिए मेरी आप खास राय मान लीजिए कि आप आज से तयारी कर लिए अगर आपका डिस्टिक नक्सल डिस्टिक में आता आपने जनरल जो बढ़ दिया तो भी गल्कि हो जाएगी उसके आपके फॉर्म डिजेट हो जाएगे वह भी रिजेक्ट कब होंगे जब आपकी फाइनल में आईगी उस समय उससे पहले आपको नहीं बताएंगे कि आपक उनको बेजे भी नहीं उनके डारेट रिजेक्ट हो गए अब जब नमबर ओपन में तब उनको बता रहा कि वह मेडिकल में फिट है या वाई में फिट है तो मतलब उनको रिजेक्शन लेटर भी नहीं बेजे तो इसलिए बात का विसे जान रखना दोस्तों आप कौन सी ड टेलिग्राम गुरूब का लिंक की नीचे है ताकि मैं आपको बता दूंगा आप डिस्टिक पूछोंगे तो मैं जुरूर उसमें रिपलाई करूंगा आपको या इधर भी आप कमेंट बोक्स में लिख सकते हो तो मैं एक वीडियो बनाओंगा कि कौन को विसे जो स्टेट मान के चलिए कि नेगेटिव मार्किंग रहती है तो जो बच्चा अभी से तयारी करेगी उसके लिए काफी फायदा होगा क्योंकि मेरिट बहुत उपर जा रही है हंड्रेड भी क्रोश कर दिये नॉन्मलाइजेशन की हुझे से तो इसलिए नेगेटिव मार्किंग रहेग ही एक है तो इसका अड़ीची करने तो इसका फीजी कल लड़कियों के रहेगी होती है लड़कों की यहाद नहीं थी हेज़ेश्य से में इस प्रूर अग्याम टाब सब्सक्रावारी को टाल कर दो कि अगर आप त्यारी करें तो अच्छे से त्यारी करना ताकि अब जो ने नोटिस आ रहा है या जो नहीं आ रहा है उसमें से अगर छूर ती जाए इसके किसी भी पार्ट में तो आपको काफी फाइदा हो सकता है और बहुत ही बड़ी वेकेंशी रहने वाली इस बार आप सभी को पता है क्योंकि सीटे प्रमिल्टरी फोर्स में अगर तीन साल यह वे और भी 15-20,000 प्लस हो सकती है अगर आप पहली बार भी तैयारी कर रहे हो तो इन बातों का विशेश ध्यान रखना और तैयारी आज से ही शुरू करनी पड़ेगी आपको तब ही जाके आपका काम बनेगा दोस्तों नहीं तो आपका काम बनेगा नहीं जय हिंद जय भारत